टोडे, I introduce School Apps सबसे पहले मैं School Apps को Open करता हूँ तो ऐसा करता हूँ, मैं से logout कर लेता हूँ फिर से मैं इसको start se समझाता हूँ देखिए समें एक login system है login system ये application child के पास रेगा, मतलब student के पास रेगा तो देख्धिए, सबसे पहले वो login करेगा लोगिन वो किससे करेगा रोल नमर और पासवर्ट से यह रोल नमर पासवट स्गोल प्रोवाइड करेगई उसको यहां पर इसका इस्कोल का लोगो रहेगा और वय अच्छा से सिकी डिजाइनिंग होगी और इसकी जैसे वन क्लास का मैंने ऐसे ही एक्जामपल में ले चुका हूँ तो यह चीज उसके कॉलेज उसे आईडी और पासवर्ड प्रोवाइड़ करेंगे ऐसे मैं इसे लॉग इन कर लिया जैसे इस्ट्रेंड इसमें लॉग इन करेगा सबसे पहले इसके पास यह ह इसे इमेज अपलोड करेगा वो सारा जैसे क्लास वर्क होमवर्क एसाइनमेंट वो सारा चीज उसके देखेगा जैसे क्लास वर्क में क्या हुआ कौन से क्लास का है क्या डेट है क्या क्या करने के लिए देखा जैसे मैं सब्जेक्ट है क्या डेट है इमेल राइटिंग उस क्लास वन को सेमेंट होगा जो यूजर से लॉग इन करेगा उसी को चीज दिखेगा अगर क्लास टू का स्टुडेंट लॉग इन करता है तो क्लास टू को हॉमबर्क और असाइन्मेंट दिखेगा यह सारे चीज इसकूल के थो जो टीचर है उसको भी एक एपस दिया जाएग जिसके तरुए इसके सारा मैनेजमेंट कर से अब देखेगा यह तो रा क्लास टू को हॉमबर्क और असाइमेंट अब आता है अटेंडेंस पिछली मन्त का अटेंडेंस सारा इसमें सो करेगा अगर प्रिवियस मन्त में हमारे स्टूडेंट कितना प्रिजेंट था कितना हा टाइम टेळल वर यहां से अपडेट कर सकता है कि मेरे सकूल का टाइमिंग यह हैँ आप चेंज हो गया ले असरे शारे चीज कर सकते हिसके अपर सब्सके और आपके सब्सक्राइब कब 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 होलिडे हैं वह तारा यहां से देक्श szakकता है उसके बाद notice word यह सारा चीज college school के तरू अपडेट होगा student इसे देखेगा उसके parents से देख सकते हैं ते कि सबसे पहले notice word होगा month होगा नया नया अगर notice आता है तो यहाँ पर school अपना notice अपडेट कर सकता है और parents इसे देख सकते हैं उसके बाद आता है books ऐसे मैंने simple books डाला है यहां पर उस student का classes book होगा जैसे first class में कौन-कौन सा book चलता है second class में कौन-कौन सा book चलता है और third class में कौन-कौन सा book चलता है ऐसे मैंने भी कोई भी simple image दिया है यहां पर उसका books का name रहेगा उसके बाद रग एक्टिविटी कि आपके school में कौन-कौन सा क्या क्या activity होता है जैसे देखिए यहां पर डेट है इतने डेट को कोई सेमिनार हुआ था कुछ सेमिनार का इमेज होगा कि हाँ क्या सेमिनार हुआ था इस से क्याता है कि स्कूल का इंप्रेशन भी बढ़ता है तो यह बहुत अच्छा चीज है एक्टिविटी उसके बाद है फीडियू आपका पूरा फीडियू यह स्कूल के तरफ से जो इसका एप्टिकेशन मिला जाएगा स्कूल को वहां से थ्रूए अपडेट होगा तो उसको यह अपडेट क क्य mögen phone है कौन सा यह रहे स्टुडेंट का नाम स्ट्ट का रोल नमर कुछ एणुवलफी इस मंदली भी सड्यूज टोटल पेनाल टी यह सारा चीज़ इसको आ छो नाप है इस्टुडändig पास पूरा चीज़ रिज़म हो जा घया उसके पास रिजल्ट कि यह देखिए जैसा फ्रिक पार अप् करेंश यह स्टुडियंट समक्राइट क dify पूर स्वक्राइब आ ocs को में कितना नमर आया कितना नमर आ जा इस स्टूड को देख सकता है उसको आगा से स्टूड की गाड़ी चल रही है तो इसकूल का नाम to गाड़ी का नम्मर टाइमिंग क्या डेटरो के तैंसमें। सक्यूकर गाड़ी अपटेम में हमें और जान सकते। यह ट्रांसपोर्ट और भी इसमें अपडेट कर सकते हैं, मैंने एख सिंपल एक ही अपडेट किया है okay, उसके बाद नेविगेसन है देखिए अपने स्कूल का लोकेशन डाल सकते हैं, यहां से यहां जिसके लोकेशन भी यहां से डाल सकते हैं, उसके बाद है online classes मैंने simple सा यहां के ब्लेक फॉर्ड को नम दिया कि कौन सी platform online class हो रहा है जैसे YouTube पे हो रहा है तो YouTube पे जैसे यह लिंक है इस पर जैसे open कर रहे है तो यह YouTube open हो जाएगा तो यह link online classes अगर डूप रहता है डूबर का link paste ना देगा यह सारे इसकूल के थरूद update होगा यहां पर इस्टूट यह parents को देखेंगी उसका वाट टूर है देखिए टूर पर क्या है कि मतलब आपका इसकूल कहीं बहुत बार visit कराता है कहीं पर तो उसका पहले इसका नाम होगा जहां पर visit कराया उसका date होगा और तो यहां तक था उसके बाद देखे profile पर जाएंगे हैं यहां पर स्कूल्म होगा स्टूट का यहां क्लास होगा यहां पर स्टूट का सारी श्कूल का लोगों होगा यह इसका फोटो होगा उसके बाद admission नमर होगा रोल नम्मर होगा यह सारा स्टुएंट का पूरा का पूरा डीटेल होगा उसके बाद यहां फी रिसीट होगा पूरे का पूरे कितना फी है सारा डीटेल इस पर यहां पर सो होगा उसके बाद यहां एडमिसन इंक्वारी होगा स्कूल का जैसे किसी भी स्टुएंट को एडमिसन क क्वारी का। उक्के उसके बाद आता है हमारा देखिए, यहां स proudly School का नाम होगा उसके बाद यहां इसकलोम का नाम होगा।। मतलब कहां तक उसे नजीन करने बाद सरे भी आत्रिक होगा। उसके लुसके वाट कि लुसके हना साथ हुट है, लिए देटेल हो गए सिकोल करते हैं, आपने स्कूल को सब्सक्राइब देए सकते हैं। अपने स्कूल के प्रिंसिपल के वारे में पुरा डीटेल वह देख सकते हैं और जान सकते हैं। के उसके बाद लिव आप्लिकेशन by default अगर बच्चे को वह जाना हो तो वह application फिल करके यहां से जा सकता है। ऐसा ज़ितरी नहीं कि और ड्रूले के स्कूल में जा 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 सकता है। तक ब्रूले कुल में जाके जा सकता है। को हो सके खर को को तो सारह फिल करकर को कर सकता यह था पूरे MID सुमपल के स्कूल का inan is आपको बहुत ही लो कोस्ट में हो जाएगी इसके लिए आपको कॉंटेक्ट करना है 9306637630 मतलब 3906 37430 पर ओके थैंक यू